में आ गया है तो आगे बढ़ते हैं हम। जैसे एक और क्वेश्चन आपके पास में, क्या बहुत रेयर होगा कि इतना लेंथी उतना लंबा कैलकुलेशन आपके पास में आ जाए, बट फिर भी तैयारी हमें सारी करनी है। मैं आपको फिर कह रहा हूं एप्लीकेशन आसान है, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, सारा काम कैलकुलेशन का होने वाला है। तो चलिए आपके पास में एक y function आपको मैं लेट कर लेता हूं। Y function आपको क्या दिया हुआ है, x minus three और एक आपके पास में x plus one, तो दो फंक्शन मल्टीप्लाई हो रहे हैं। मैं इसका डेरिवेटिव ले रहा हूं dy upon d x, तो क्या लूंगा मैं, पहले फर्स्ट वाले का डेरिवेटिव ले लेता हूं d upon d x. First क्या है हमारे पास में, x minus three. उसके बाद मैं सेकंड को तो यहां पर सेम रखूंगा, अब प्लस का साइन, अब मैं फर्स्ट वाले का ऑलरेडी डेरिवेटिव ले चुका हूं तो फर्स्ट की बारी है सेम रहने की, अब डेरिवेटिव होगा यहां पर सेकंड का, तो आप ऐसे भी लिख सकते हैं आप x plus one, वो उधर चला गया मैं थोड़ा, चलिए तो यहां पर आपके पास में, हम्म, तो आपके पास में x plus one. अब मैं क्या करूंगा, यहां पर फर्स्ट वाला आपका सेम रखूंगा x minus three और डेरिवेटिव ले लूंगा d upon d x इसका सेकंड का x plus one. ठीक है बच्चे, अब सॉल्व करते हैं यहां पर हम d y upon d x, clear है। अब आपके पास में आप डेरिवेटिव ले रहे हैं तो आप फर्स्ट का डेरिवेटिव लेंगे, सिर्फ फर्स्ट पे फोकस करो आप डेरिवेटिव लेने पे। तो जब फर्स्ट का आप डेरिवेटिव ले रहे हैं तो x का डेरिवेटिव क्या होगा आपका, वन होगा, और कांस्टेंट नंबर का जीरो होगा, तो यहाँ तो वन आया। क्या बचा आपके पास में सेकंड वाला तो as it is x plus one, अब प्लस ये आपके फर्स्ट तो सेम रहने वाला है। अब इसका डेरिवेटिव लेंगे तो क्या आएगा आपके पास में, वन आपका डेरिवेटिव आएगा। सॉल्व करते हैं अगर आप d y upon d x प्यारे बच्चे, तो आपके पास में यहाँ क्या आया x plus one, क्योंकि एक से मल्टीप्लाई करके कोई फर्क नहीं पड़ता, और यहाँ x minus three. Solve करेंगे तो x और x आपका दो x हो गया और वन और ये आपके पास में माइनस टू हो गया। ये आपका फाइनल आंसर है। उम्मीद करता हूं कि प्रोडक्ट रूल आप बेहतर तरीके से समझ पाए होंगे। प्रोडक्ट रूल में किसी भी प्रकार का कोई भी आपको कंफ्यूजन नहीं होगा। क्लियर है बच्चे? ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। मैट्रिक्स तो सबको समझ में आ जाता है, मैट्रिक्स कोई बड़ी बात नहीं है। मैट्रिक्स तो मान के चलिए कि थोड़ा सा जमा घटा गुना भाग मैट्रिक्स में देखना होता है, एप्लीकेशन उसका बहुत इंपॉर्टेंट है। हाँ, मैट्रिक्स के चैप्टर में क्या है कि कैलकुलेशन में इतने रूल्स वगैरह नहीं है, सिंपल रूल है, आपको एक मल्टीप्लाई का रूल सीखना है, बस बात खत्म। तो मैट्रिक्स का कैलकुलेशन आसान है, लेकिन उसका एप्लीकेशन बहुत डिफिकल्ट है। और उसका लेकिन एप्लीकेशन कैसा आएगा वो कुछ दस बारह क्वेश्चन होते हैं, उसी में से एक क्वेश्चन आता है पेपर में। पर मैं आपको पूरा कोर्स लेके चलूंगा, लेकिन दस बारह क्वेश्चन बता दूंगा कि किसमें से क्या आएगा। तो मैट्रिक्स के अंदर एप्लीकेशन डिफिकल्ट है और कैलकुलस वन कैलकुलस टू के अंदर कैलकुलेशन डिफिकल्ट तो अब नहीं होने वाला, क्योंकि मैं कैलकुलेशंस को एक ऑर्डर वाइज सिस्टमेटिकल ऑर्डर में पढ़ा रहा हूं, तो उससे ये काफी आसान हो जाने वाला है आपके लिए। चलिए आगे बढ़ते हैं बच्चे।
यहां पर देखें आप, तो सबसे पहले आपके पास में इसको एक y function हम इसको लेट कर लेते हैं। क्या है मेरे पास में, x की two minus three x and plus seven, और यहां सॉल्व करते हैं टू एक्स का square plus five x plus nine. Clear है? सॉल्व करेंगे यहां पर हम d y upon d x, तो डेरिवेटिव लेंगे तो उसमें दो फंक्शन मल्टीप्लाई हो रहे हैं, तो पहले फर्स्ट का d upon d x, first का लेंगे x square minus three x plus seven, उसके बाद हम जो है स्पेस नहीं है यार, स्पेस नहीं है, थोड़ा सा एडजस्ट करना भी, d y upon d x equals to derivative first का लेंगे d upon d x, x square minus three x plus seven, and उसके बाद सेकंड वाला सेम रहने वाला है आपका two x square plus five x plus nine, और प्लस अब फर्स्ट वाला सेम रहेगा आपका x square minus three x plus seven, और डेरिवेटिव लेंगे डी अपॉन डी एक्स किसका, two x square, two x square plus five x plus nine. दिखा आपको, देखता हूं मैं, हम्म, ठीक है, चलो अब सॉल्व करते हैं इसको बच्चे। D y upon d y upon d x equals to derivative क्या आएगा इसका, ये आएगा मेरे पास में टू एक्स, पावर वन तो लिखने की जरूरत नहीं है, ये आ जाएगा माइनस थ्री, और यहां पर ये मेरे पास सेम रहेगा two x square plus five x plus nine and plus ये सेम रहने वाला है x square minus three x plus seven. अब सेकंड का डेरिवेटिव लेंगे तो टू एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव क्या आएगा फोर एक्स, और फाइव एक्स का डेरिवेटिव क्या आएगा प्लस फाइव, और नाइन कॉन्स्टेंट नंबर है जीरो हो जाएगा। सॉल्व करते हैं इसको हम, तो ये पहले इसको मल्टीप्लाई करेगा तो दो इंटू दो चार, और x की पावर वन x की पावर टू, तो जब भी x multiply होता है तो पावर इसके ऐड हो जाते हैं। अब ये फिर इसको मल्टीप्लाई करेगा तो आपके पास में आ जाएगा कांस्टेंट नंबर कांस्टेंट को दस, और x की पावर टू हो जाएगा, पावर एक पावर एक तो ऐड हो जाएगा। अब ये इसको मल्टीप्लाई करेगा तो प्लस अठारह एक्स। अब सॉल्व करते हैं इसको, अब ये जो है इसको मल्टीप्लाई करेगा आपके पास में माइनस सिक्स एक्स स्क्वायर, और ये मल्टीप्लाई करेगा इसको तो माइनस पंद्रह एक्स, और ये इसको सॉल्व करेगा तो माइनस सत्ताईस। जहां सॉल्व करें हाँ जी देखो जरा, सॉल्व करेंगे यहाँ पर, इसको सॉल्व करेंगे तो क्या जाएगा मेरे पास में फोर एक्स की पावर थ्री, क्योंकि ये एक्स की x four x power three, उसके बाद आप सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा आपके पास में माइनस बारह एक्स स्क्वायर, फिर आपके पास में क्या जाएगा प्लस अट्ठाईस एक्स, फिर पांच से मल्टीप्लाई करेंगे तो प्लस पांच एक्स स्क्वायर माइनस पंद्रह एक्स प्लस पैंतीस। अब आप सॉल्व कर सकते हो ना एक्स की पावर थ्री और एक्स की पावर थ्री को, उसी तरीके से आप सॉल्व करिए। ये एक्स की पावर थ्री है, थोड़ा कलर दिखे भी यार, ये एक्स की पावर थ्री है और ये एक्स की पावर थ्री है, तो चार और चार क्या हो जाएगा आपके पास में एट एक्स की पावर थ्री। ठीक है बच्चे, तो ये तो आपके पास और एक्स की पावर थ्री कहीं है नहीं है। अब उसके बाद आपके पास में एक्स की पावर टू, एक्स की पावर टू, एक्स की पावर टू, एक्स की पावर टू, बहुत जगह है। तो पहले प्लस वाले दस और आपका ये तो माइनस वाला है, और ये आपके पास में पांच, पंद्रह। अब पंद्रह में से आप क्या करो, एक्स की पावर टू कौन कौन से हैं, एक एक्स की पावर टू कौन सा है, एक ये एक्स की पावर टू कौन सा है, एक ये दो, एक्स की पावर टू और कहाँ है ये तीन, एक्स की पावर टू कहाँ है ये चार है। तो दस, दस में से छह गया आपके पास में चार, चार हो गया, और चार और आपके पास में बारह, तो आपके पास में हो गया माइनस आठ, माइनस आठ और आपके पास में प्लस पांच, तो आपके पास में क्या हो गया माइनस का तीन, तो minus three x square. Clear है बच्चे? अब सिर्फ एक्स वाले टर्म्स कौन से हैं, ये अट्ठारह एक्स, ये पंद्रह एक्स, तो माइनस का तीन एक्स, माइनस का तीन एक्स, और ये आपके पास में अट्ठाईस, तो प्लस का पच्चीस एक्स, प्लस पच्चीस एक्स और माइनस पंद्रह एक्स, तो प्लस का दस एक्स, तो यहां पर आपके पास में बचा प्लस दस एक्स। क्लियर है बच्चे एक्स वाले टर्म्स। अब आपके पास में एक्स वाले टर्म्स भी एलिमिनेट हो गए, स्क्वायर वाले भी एलिमिनेट हो गए। अब कांस्टेंट नंबर कितने बचे आपके पास में, एक तो कांस्टेंट नंबर यहां पर आपके पास में तीन निम सत्ताईस आना चाहिए था ना कांस्टेंट नंबर एक आपके पास में। जब डेरिवेटिव हमने ले लिया इसका, मल्टीप्लाई करा आठ एक्स की पावर तीन, दस, अठारह, फिर उसके बाद छह एक्स के स्क्वायर, पंद्रह एक्स, तीन निम तीन चार है नौ है भाई, समझ में नहीं आया मेरे को ये तो, नौ है ना, तो सत्ताईस होना चाहिए था ये। क्लियर है? हाँ माइनस सत्ताईस, तो आपके पास माइनस सत्ताईस आया और आपके पास में क्या है पैंतीस आया, तो सॉल्व करेंगे तो माइनस का हो जाएगा, तो आपके पास में पांच में से आपके पास सात गया, पंद्रह में से आपके पास में सात गया आठ, और दो में से दो गया जीरो, तो आपके पास में आठ आया माइनस का। ये आप करा। आप क्या पूछ रहे हैं आप बताइए जरा। सर टेन एक्स नहीं सोलह एक्स आ रहा है।
अब अगर आप x को लेते हैं तो आपके पास में 18x और 18 में से आपके पास में 15x, तो आपके पास में 3x बचा पॉजिटिव का, 3x और आपके पास में, सॉरी आपका, हाँ सही कह रहे हो, 3x और आपके पास में 28x, तो आपके पास में ये 31x और 31x में से आप जो है अपना 15, तो 6 16x आएगा, 16x। क्लियर है बच्चे, समझ गए? स्पेस की मेरे पास में कमी है जिस वजह से बड़ा कंजेस्टेड हो गया है। क्लियर है? कोई डाउट बच्चे? कैलकुलेशन मिस्टेक हुई है क्या? 28 प्लस 8, हम्म, ये देखो, क्योंकि आपके पास में प्लस है और माइनस का आपका 27 है, तो आपके पास में प्लस 8 आएगा। क्लियर है बच्चे? तो ये आपका फाइनल आंसर रहने वाला है। तो सिर्फ डेरिवेटिव करने के बाद ही आप ऐसा मत सोचिए कि डेरिवेटिव आपने कर दिया है तो हो गया काम खत्म, उसको पूरा सिंप्लीफाई करना होता है आपको, तो पूरा सिंप्लीफाई कर करके आपका ये आंसर आएगा। क्लियर है बच्चे? चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आप जरा इसको, ये कैसे करेंगे आप। उम्मीद करता हूं कि आपका इस लेवल का कैलकुलेशन हो रहा है कि आपके लिए एप्लीकेशन में कुछ भी डिफिकल्टीज नहीं आने वाली है। अब यहां स्पेस की प्रॉब्लम नहीं आएगी, देखिएगा। तो मैं मान लेता हूं y इक्वल्स टू क्या है मेरे पास में, एक अच्छा कलर चल, चल रहा था हमारा, येलो चल रहा था। Y इक्वल्स टू मैं मान लेता हूं कि आपके पास में क्या है, x स्क्वायर लॉग x। ठीक है बच्चे, अब इसका डेरिवेटिव भी लेंगे आप तो dy upon d x। तो आप देख रहे हैं दो फंक्शन आपस में मल्टीप्लाई हो रहे हैं। दो फंक्शन कौन से हैं यहाँ पर, तो दो फंक्शन आइडेंटिफाई करो। एक तो ये फंक्शन आपका दिख रहा है, एक फंक्शन और है उसको आइडेंटिफाई करो। एक तो आपको बच्चे ये फंक्शन दिख रहा है, दो फंक्शन आपस में क्या हो रहे हैं, मल्टीप्लाई हो रहे हैं। तो आप, आप यहाँ क्या करोगे, product rule लगाओगे। कैसे, डेरिवेटिव आप ले लें बच्चे किसका, पहले वाले फंक्शन का एक्स स्क्वायर का, और उसके बाद सेकंड वाले को आप एज इट इज रहने दें, फिर प्लस का साइन आप फर्स्ट वाले को आप एज इट इज रहने देंगे, और डेरिवेटिव आपको लेना होगा सेकंड फंक्शन का। अब सॉल्व करेंगे आप यहां पर dy upon d x equals to, तो जब आप फर्स्ट का डेरिवेटिव लेंगे तो क्या आपके आएगा टू एक्स, क्लियर है, और इसको आप एज इट इज रहने दीजिए लॉग एक्स को, प्लस अब यहां पर आपके पास में एक्स स्क्वायर और लॉग एक्स का डेरिवेटिव क्या होता है, वन अपॉन एक्स होता है। ऑलरेडी बेसिक रूल में इस बात को मैंने बताया है आपको। तो सॉल्व करते हैं अगर आप, तो आपके पास में क्या आता है, two x log x plus ये आपका x से एक x कट जाएगा तो क्या बचेगा, सिर्फ आपके पास में एक x बचेगा। क्लियर है बच्चे? तो टू एक्स और x, आप चाहें तो यहाँ पर x कॉमन ले सकते हैं, x कॉमन ले लेंगे तो इसमें से क्या आ गया, सिर्फ टू लॉग एक्स और यहां से x कॉमन चला गया तो वन, तो आपका ये फाइनल आंसर हो गया।
क्लियर है बच्चे, समझे? कोई डाउट? ब्लैक स्पेस, हाँ नेक्स्ट क्लासेस से इसका ब्लैक ही करेंगे, थोड़ा सा इस पे काम कर दिया तो दिक्कत हो गई है, ब्लैक पे थोड़ा सही रहता है, इस पे तो इतनी दिक्कत तो नहीं आनी चाहिए। क्लियर है? हाँ जी। अब आप यहां देखें कि ब्लैक पे थोड़ा अच्छा सा हो जाता है ना काम। देखिए ब्लैक पे करा था अभी मैंने, ये देखो, ये बहुत ही अच्छे से क्लैरिटी होती है। नेक्स्ट क्लासेस में ब्लैक लेंगे, ऐसा कलर नहीं, ये मुझे पता भी था कि कलर पीपीटी जब डिजाइन हुआ तो मुझे नहीं मालूम था कि पीछे से कलर डाल दिया है। हर बार क्वेश्चन चेंज करता रहता हूं मैं, क्योंकि पिछले वाली पीपीटी नहीं पढ़ा रहा हूं आपको, इस बार कुछ अपडेट कर करके प्रीवियस क्वेश्चन में से वो कैलकुलेशंस, उस टाइप के कैलकुलेशंस को मैं लेकर के आ रहा हूं, तो उस वजह से चेंजेस। ये देखिए, अब चलिए ये आपके पास में है, तो यहां पर अब आपके पास में करेंगे तो बच्चे product rule लगाएंगे आप सबसे पहले, क्योंकि आपके पास में एक y function क्या दिया हुआ है, आपके पास में y function जो है y equals to आपको दिया हुआ है x की power cube e raise to power two x. Clear है? तो दो चीजें आप देख रहे हो मल्टीप्लाई हो रही है यहां पर भी, आप दो चीजें कौन कौन सी मल्टीप्लाई हो रही है, एक आप देखो ये फंक्शन मल्टीप्लाई हो रहा है और आप एक ये देखो ये, तो दो फंक्शन आपस में मल्टीप्लाई हो, ये क्लियर है बच्चे? तो यहां पर अगर आप देखते हैं दो फंक्शन आपका मल्टीप्लाई हो रहा है, तो सबसे पहले आप देखिए तो आप क्या करेंगे, d y upon d x लेने जा रहे हैं फर्स्ट का। तो फर्स्ट का आप लेंगे सबसे पहले, तो मैं लिख देता हूं कि मैं डेरिवेटिव लूंगा सबसे पहले किसका, एक्स क्यूब का, और दूसरे वाले को मैं एज इट इज रखने वाला हूं, उसके बाद प्लस, अब मैं पहले को एज इट इज रखने वाला हूं और मैं अब डेरिवेटिव लूंगा किसका, दूसरे वाले फंक्शन का, e raise to power two x. Clear है? अब सॉल्व करते हैं इसको आप, तो आपके पास में equals to d y upon d x equals to, solve करते हैं इसका डेरिवेटिव लिखेंगे तो क्या आ जाएगा, थ्री एक्स की पावर टू, और यहां पर मेरे पास में क्या आ जाएगा, e raise to power two x. Clear है बच्चे? पहले का डेरिवेटिव ले लिया, ये तीन और आप पावर में से कम कर दिया इसका सेम, यहां पर ये सेम एक्स की पावर थ्री। आपने e की पावर आपने देखा था नॉर्मल कंडीशन, e की पावर क्या देखा था आपने, आपको याद होगा। बेसिकली आपने ये समझा था, इस बात को समझिए जरा, e raise to power x equals to e raise to power x होता है डेरिवेटिव में, ये नॉर्मल कंडीशन होता है। याद आया आपको कुछ? क्या फिर से रिपीट करता हूं, e raise to power x E raise to power x का जो डेरिवेटिव है e raise to power x होता है, ये नॉर्मल कंडीशन है। क्लियर है? तो यहाँ पर आपके पास में मुझे डेरिवेटिव किसका लेना है, डेरिवेटिव मुझे लेना है e raise to power two x का। तो e raise to power two x का डेरिवेटिव क्या होगा, e raise to power two x, लेकिन नॉर्मल कंडीशन नहीं है। नॉर्मल कंडीशन बोलते हैं इसको, बोलते हैं नॉर्मल कंडीशन, इसको बोलते हैं नॉर्मल कंडीशन। बट यहाँ पर क्या e raise to power two x, तो ये नॉर्मल कंडीशन होता है, ये नॉर्मल कंडीशन नहीं है। जब नॉर्मल कंडीशन नहीं होता है, कोई भी चीज नॉर्मल कंडीशन में ना हो, तो उसका एक बार जो चीज नहीं है सिर्फ उसका एक बार और differentiation लेना पड़ जाता है। इसको हम चेन रूल कहते हैं। क्या कहते हैं? Chain rule. तो यहाँ पर आपका साथ साथ चेन रूल भी आ गया। तो यहाँ पर आप देखिएगा e raise to power x होता तो मेरे लिए कोई दिक्कत नहीं था, मैं ये लिख देता, बट ये नॉर्मल कंडीशन में नहीं है, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, और नॉर्मल कंडीशन में नहीं है तो एक बार डेरिवेटिव उसका ले लेते हैं जो नॉर्मल कंडीशन में नहीं है। क्लियर है बच्चे, बात समझे? तो क्या हो गया, थ्री एक्स की power two e raise to power two x, यहाँ तो मेरे को डेरिवेटिव का लेना ही नहीं था, एक्स की पावर थ्री और e raise to power two x का derivative e raise to power two x आएगा, बट ये नॉर्मल कंडीशन में नहीं है तो इसका लेना पड़ेगा इंटू में टू। क्लियर है बच्चे, समझ में आया आपको? अब देखिए क्या है, दोनों में आपका ई रेस टू पावर, एक तो आपके पास में e raise to power two x common आ रहा है, e raise to power two x इधर भी है इधर भी है, ठीक है, और एक एक्स की पावर टू भी कॉमन आ रहा है, इधर भी है और एक्स की पावर तीन है, तो क्या बचा यहाँ पर थ्री और थ्री तो रह गया, क्या बचा यहाँ पर आपका थ्री, एक्स की पावर टू निकल गया, e raise to two x निकल गया, तो बस थ्री रह गया यहाँ पर आपके पास है, प्लस एक्स की पावर टू निकल गया तो क्या बचा, सिर्फ एक्स बचा, और ये तो निकल गया आपके पास में, और ये टू बचा, तो क्या बचा आपके पास में टू एक्स, this one. ये आपका क्या है, फाइनल आंसर है। आप कह रहे हैं सर सेकंड वाला, सेकंड वाला बच्चे कौन सा, ठीक है मैं आपको कह रहा हूं इसके अंदर देखिए दो फंक्शन आपस में क्या हो रहे हैं, मल्टीप्लाई हो रहे हैं, एक फर्स्ट फंक्शन एक सेकंड फंक्शन। तो मैं पहले क्या करूंगा, फर्स्ट का डेरिवेटिव लूंगा, सेकंड सेम, फिर मैं फर्स्ट को सेम दूसरे का डेरिवेटिव, अभी लिया नहीं है, बता, बा, बात कर रहा हूं बस। अब लेते हैं डेरिवेटिव, इसका डेरिवेटिव लेंगे तो एक्स की पावर थ्री का थ्री एक्स की पावर टू और दूसरे वाला सेम। अब ये पहला वाला सेम रह जाएगा, अब दूसरे वाले का डेरिवेटिव लेंगे, e raise to power two x का derivative e raise to power two x होगा, लेकिन बेसिकली नॉर्मल कंडीशन क्या होती है, e raise to power x होता है। अगर e raise to power x है तो कोई दिक्कत नहीं, derivative e raise to power x रहेगा, but e raise to power two x है तो same e raise to power two x ही रखेंगे, बट ये नॉर्मल कंडीशन में नहीं होने की वजह से एक्स होना चाहिए, नहीं होने की वजह से उसका डेरिवेटिव दोबारा लेते हैं। बात समझे, क्लियर है? अब जनरली अभी तक आप डेरिवेटिव में क्या ले रहे हो, आप मेरी बात को समझिए जरा गहराई से। अभी तक आप डेरिवेटिव में क्या ले रहे हो, आप अभी तक आप डेरिवेटिव में ले रहे हो एक्स की पावर थ्री का, क्या, क्या डेरिवेटिव हो जाएगा इसका, अगर आप डेरिवेटिव लो, लोगे तो इसका डेरिवेटिव क्या हो जाएगा, थ्री एक्स की पावर टू। ये नॉर्मल कंडीशन है बच्चे, जो आप एक्स के ऊपर पावर है उसका डेरिवेटिव ले रहे हो, लेकिन सवाल आपके पास में आ जाएगा टू एक्स प्लस एक्स की पावर थ्री, फाइव। तो अब ये सवाल आपका नॉर्मल कंडीशन में थोड़ी है आपका। पहले तो अगर आप सॉल्व करते हैं तो पहले नॉर्मल सॉल्व कर दो। ये आपका एक्स होना चाहिए था ना, ये आपका ये एक्स थोड़ी है, पावर के नीचे वाला एक्स होना चाहिए, बट एक्स थोड़ी है, तो इसको पहले आप कर दो ये फाइव, डेरिवेटिव ले लो जैसे पहले लेते थे दिस वन। लेकिन आप इस बात को समझिएगा कि ये आपका एक्स होना चाहिए था, कौन सा ये, बट ये आपका एक्स नहीं है तो दोबारा इसका डेरिवेटिव लेना पड़ेगा मुझे, डी अपॉन डी एक्स। इसी को तो क्या बोलते हैं हम, इसी को तो हम बच्चे चेन रूल कहते हैं। इसलिए पहले मैंने चेन रूल सिखाया था, बट कोई बात नहीं, अच्छा है कि बार बार वो चीजें आएंगी, डाउट आएंगे तो क्लियरिटी हो जाएगा, तो आपकी कैलकुलेशन की प्रॉब्लम हट जाएगी। क्लियर है बच्चे? मैं आपको बताता हूँ मैथमेटिक्स ऑफ फाइनेंस बहुत सिंपल है। बच्चा अगर नॉन मैथ्स बैकग्राउंड का बच्चा अगर उसको कहीं प्रॉब्लम आती है तो कैलकुलस में आती है। कैलकुलेशन की भी अगर आप कैलकुलस के कैलकुलेशन को समझ जाओगे तो उसमें प्रॉब्लम नहीं आएगी। Mathematics of finance basic calculation है, उसमें कोई आपका differentiation इंटीग्रेशन ऐसा कुछ भी नहीं है। तो मैथमेटिक्स ऑफ फाइनेंस बिल्कुल स्ट्रेट चला जाता है। मैट्रिक्स एंड डिटर्मिनेंट्स आपका बिल्कुल स्ट्रेट चला जाता है, कोई भी उसमें ऐसा कुछ अलजेब्रा या ऐसा कुछ भी नहीं है। और उसके बाद आपके पास में लीनियर प्रोग्रामिंग का कोई भी किसी से कोई कनेक्शन ही नहीं है। तो ये सब कुछ आपके लिए आगे मैथ्स आसान हो जाता है। हाँ, एक बच्चा जो मैथ्स है ना, इससे इतना डरता है क्योंकि वो आपका कैलकुलस वन और टू और वो भी उसमें differentiation का मतलब ही नहीं समझ पाता है क्या है, क्योंकि कैलकुलेशन ही समझ में नहीं आती है। तो बहुत सारी चीजें आपको जो है इसमें बता रहा हूं मैं। डेरिवेटिव लेंगे तो क्या आएगा आपके पास में, ये टू आ जाएगा इसका, और इसका डेरिवेटिव लेंगे तो क्या आ जाएगा मेरे पास में थ्री एक्स की पावर टू, दिस वन, ये रहेगा आपका पूरा, समझे? क्लियर है?